जैसी रादे, विल्कम टू रंग एस्ट्रो रियल एस्ट्रो रंग एस्ट्रो जब भी आपके बुद्ध की रेखा टूटती है तो उसके ब्यापक प्रभाव आपके जीवन में अस्पश तोर पे देखने को मिलते हैं आपके जीवन रेखा और भागी रेखा से गुजरते हुए एक रेखा आपके बुद्ध परभत के छत्र की तरफ चलती चली जाती है यह रेखा जब बुद्ध परभत के अधूरे से अंदर के छत्र की तरफ यानि इस तरफ आती है तो ये रेखा बुद्दे के रेखा के रूप में आपके जीवन में इसका प्रभाव दिखता है और वहीं अगर अगर बाहरी छेत्र में आती है तो स्वास्त के रेखा के रूप में इसका प्रभाव आपके जीवन में दिखता है जब भी कोई रेखा है यहाँ पर सीधी अवस्ता में आगे कि तरह बढ़ती है बीना टूटे हुए बीना किसी प्रकार के खंड़न के स्थिति में तो इसके सुपरभाव आपके जिवन में अस्वश्ट और प्याते हैं अगर बाहरी छेत्र में है तो किसी प्रकार के स्वास्त समंदी समस्याओं को आपके जिवन में नहीं आने देगा वही अंदर के छेत्र में है तो यह आपकी बौदिक शम्ता का विकास करेगा साथी आपके काले छेत्र में लगातार उनत्ती देगा भर्म के स्थिति आपके जीवन में कभी नहीं रहेगी जो भी फैसले लेंगे वो फैसले बेहतर सुष समझ के लेंगे और उसे पूरा करेंगे और वहापर सफलता आपको प्राप्त होगी आप दूसरों को भी अच्छी सलाह दे पाएंगे अपने अच्छी आइडियाज के सा अगर आप आगे बढ़ेंगे तो जीवन में आपको काफी तरक्की मिलते हुए चली जाती है बुद्धी विवेक का सही जो सामंजस्त है वो बिठा पाने में यहां पराप काम्याब होते हैं और उसका सही परियोग कर पाने में सक्षम होते हैं साथी जितनी प्रकार की जातक चीजों को प्रैक्टिकली लेने में यहां पर भरोसा रखता है और तत्थ्यों पर हमेसा भरोसा करने वाला होता है जातक चीजों के साथ आगे कीत्रब बढ़ता है और हर एक चीजों में अपना संपूर्ण देने की स्थिति इनकी हमेशा बनी रहती है लेकिन वहीं पर जब यहां की रेखाएं टूटती फूटती आगे की तरफ बढ़ती हैं तो इसका क्या परभाव होता है इसके संबंद में आपको जानना चाहिए क्योंकि ज्यादा तर हतेली में आप ऐसे ही स्थिती देखेंगे की रेखाएं काफी टूट फूट के आगे की तरफ बढ़ प्राय हो चुके यानि की खतम हो चुके है यानि इसका कोई भी प्रभाव जातक के जिवर में सुलह में वर्स के उपरांत नहीं आएगा अब एक दूसरी रेखा बहुत महीन रूप में इहां से निकली है और आगे की तरफ बढ़ती हुई चली गई है जब आगे की तरफ कई है तो नीचे बड़ेजी सफर के लुप में बड़े चोड़ी इस्थिति हुए आगे की तरफ बढ़िये है और एक दूसरे को कटते रुआ या एक दूसरे के संपर्क में आते हुए उपर की तरफ चलती चली जा रहे है और हीरदयरेखा के बिलकुल नीचे नीचे तक के पुर्ण लूप से खतम होती चलती चली जा रही है अब इसके जो प्रभाव हैं कैसे आएंगे देखो इसमें स्वास्त की रेखा और बुद्ध की रेखा दोनों एक साथ आगे की तरब बठ रही है बीच में जो महीं रेखा का समावेस है इसे आप जंजीराकार इस्थिती मान सकते हैं कि एक रेखा दूसरे रेखा के साथ आगे की तरब बठ रही है यानि कि दोनों का समान भाव से इसका फल जातक के जीवन में देखने को मिलता है ऐसे जातक को हमेशा स्वास्त समन्दी कुछ न कुछ बिकार लगे ही रहते हैं कुछ न कुछ समस्याइं इनके अ राप्त होनी चाहिए उसके लिए हमेशा जूज रहे होते हैं इसके अलावा एक जीवन में एक अकारन भै की स्थिती भी हमेशा बनी हुई होती है आर्थिक तोर पे अपने आपको एक सुद्रिट स्थिती में या एक सेफ इस्थिती में कभी भी आप महसूस नहीं कर पाते आपके अंदर जितनी चमता है उसका सही परियोग या पूरा परियोग आप अपने जीवन में कई बार आपको लगता है कि आप नहीं कर पा रहे हैं और कहीं ने कहीं इस सब्त है कि आप अपनी पूरी चमता का परियोग नहीं कर पाते हैं आपके अंदर अच्छे अच्छे लंबी समय का सोच के या लंबीया जो गेम होता है खिलना वे उसमें आप कहीं न कहीं सफल नहीं हो पाते हैं और बहुत ही जल्द हिम्मत हार जाते हैं अगर किसी भी चीज में आगे बढ़ने की कोशिस करते हैं तो आपको अगर लगातार सफलता नो मिले तो इस चीज़े पुरी तरीके से तो टालती है और उसके बाद जो चीजे अच्छी चल लही हो उसे भी आप खराब करना शुरू कर देते हैं अपनी हरबड़ी में अपनी घबराहट में तो जब भी ऐसी स्थिती आये जातक को बहुत ही सावधान हो जाना चाहिए खुद का रिव्यू करना च चाहिए क्योंकि ऐसी स्थिती में दो तीन चीजे हैं लक्षन जो कि आपको दिखाई देंगे सबसे पहले आपकी वानी खराब हो जाएगी दूसरी आपकी निंद जो आपकी नॉर्मली आ रही थी वानी बंद हो जाएगी आपके चेहरे की जो चमक है वो पुरी तरीके से उतर जाएगी और रिस्ते जो भी आपके है वो सारे रिस्ते टूटने सुरू हो जाएगे जब ऐसे लक्षन आने लगे तो समझ जाओ कि आपके जीवन में इनका को परवाओ यहां पर सुरू हो चुका है इसके अलावा ए आर्थिक तोर पे भी आपके लिए मुश्किलों क हमेशा बनाए रखने का काम करती है तो समय रहते अगर इसका उपाय नहीं किया जाता है तो यह चीजे आपके जीवन को इस तरीके से मुश्किलों में डालेगी कि फिर ना आप घर के रहेंगे न घाट के तो जब भी ऐसी इस्तिती बने काफी सावधानी के साथ अपनी कु जाज जासरा दे